और फिर धूप ही डालना रथ बंद है। भगवान ना करे अगर वो सुलग गया तो सारा रथ फूकना। जो रक्षाबंधन था तो तो रखड़ी चोड़िए चढ़ी रथ आता है आगे। ये बड़ा खतरनाक काम होता है, क्योंकि रघुनाथ जी जहाँ से आए वो अयोध्या है और जहाँ राम जन्मभूमि है उनकी। उन्होंने कहा कि महाराज एक यहाँ ब्राह्मण है दुर्गा दत्त, उसके पास एक पत्था मोती है। राजा को कुष्ठ रोग हो गया, क्योंकि खाने को वो उनको कीड़े नजर आते थे, पानी को उनको खून नजर आता था। उसने गुटका सिद्धि की है, वो गुटका मुंह में रखेगा तो पहुंच जाएगा।
18 साल से कम और 60 साल से ऊपर के लोग दशहरे में ना आए, तब तो महेश्वर जी को भी पाबंदी लग जाएगी।
ये नालागढ़ से मेरी पड़दादी के दहेज में आए हुए लोटे हैं। तो ये जो ढालपुर मैदान है ये रोपे थे। रेवेन्यू में अभी भी एक हाथ में उसकी वो बैली उनिया इस तरह से वो रथ को पकड़ के रखता है।
कभी कोई ऐसा किस्सा रहा देवी देवताओं की शक्तियों का आपको प्रत्यक्षीकरण हो गया?
नारसिंह देवता और योगिनी, ये बहुत तपस्वी और, और शुद्ध देवता है। और जो छड़ियाँ है वो छड़ी जो है वो राजा जगत सिंह के ही टाइम की है।
आपको आज भी क्या दुख होता है जब हमारे कुल्लू से रघुनाथ जी की मूर्तियां चोरी हो गई थी? राजनीति में आपके आगे की क्या योजनाएं हैं?
सीपीएस साहब, आप सुंदर हैं और नाम भी सुंदर है, तो कृपा करके काम भी सुंदर करो।
तो दोस्तों आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं आपका होस्ट nitish राजपूत, लेकर आया हूं एक और रोमांचक एपिसोड आप सबके लिए। जैसा कि आप सभी को पता है दशहरा आने वाला है और दशहरा एक तो हमारे देवी देवताओं की वजह से अधूरा है और दूसरा हमारे राजा साहब की वजह से अधूरा है। पिछली पॉडकास्ट को आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, लाखों व्यूज़ में गए और आपने हमें अप्रिशिएट किया कि हम अपनी ऐतिहासिक कथाएं आपके सामने लेके आ रहे हैं और जो हमारी संस्कृति है उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं, तो उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। और आज हम आए हैं श्री महेश्वर सिंह जी के परिसर में, महल में। तो मैं एक बार फिर से उनके बारे में बता दूं, वैसे तो महेश्वर जी किसी तरीके के इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं बता दूं, महेश्वर सिंह जी पूर्व एमपी और एमएलए रह चुके हैं हमारे कुल्लू के। तो मैं सबसे पहले तो मैं करता हूं सर नमस्कार और धन्यवाद आपने हमें यहाँ आने की आज्ञा दी।
नमस्कार नमस्कार।
और आते ही मतलब ऐसा महसूस हुआ जैसे पुरानी चीज़ें आपने जैसे ये बताया ऊपर फ़ोटोज़, तो एक राजमहल वाला हमें भी थोड़ा सा <laughs> वो आ गया कि। और
नहीं, हम हम तो रघुनाथ जी के सेवक है, राजपाट तो अब है नहीं।
कैसे हैं यहाँ पे बताइए सबसे पहले तो।
अभी एज के मुताबिक तो मैं स्वस्थ हूँ,
हाँ नहीं बिल्कुल आप मतलब जैसा मैंने आपकी एज का काउंट सोचा दिमाग में, उस हिसाब से आप एकदम से स्वस्थ हैं और एक्टिव लग रहे हैं हमें।
स्वस्थ हूँ
<laughs> तो जैसा कि सर दशहरा आने वाला है, हमारे कुछ एक व्यूअर्स हिमाचल के बाहर के भी हैं, तो मैं चाहता हूँ एक थोड़ा सा ओवरव्यू हो जाए हमारे व्यूअर्स के लिए कि आ, पूरे भारत में दशहरा मनाया जाता है, हिमाचल की भी बहुत सारी जगह में मनाया जाता है, कुल्लू में ही क्यों इतना ज़्यादा ये पॉपुलर है और इंटरनेशनल है?
जी। जी। जी।
लोग दिल्ली से, इवन बाहर कंट्री से हमारे दशहरे को देखने आते हैं। तो थोड़ा दशहरे के लिए ओवरव्यू कर दीजिए सर थोड़ा सा।
ये दशहरा इसलिए भिन्न है, एक तो ये कुल्लू की घाटी, ये देवी देवताओं की घाटी है। हमारे परंपराएं देव, देव, देवताओं की ये रघुनाथ जी के आने से पहले भी थी।
जी जी जी।
और ऊपर से रघुनाथ जी जहाँ से आए वो अयोध्या है, और जहाँ राम जन्मभूमि है, उनकी जन्मभूमि का एक रूप है और वो त्रेतानाथ के ठाकुर कहलाते हैं।
जी जी। जी जी।
वहाँ अश्वमेध यज्ञ भी रचाया है, क्योंकि राम जन्मभूमि तो आपने देखा कि बहुत उसकी ब्रॉडकास्टिंग हुई, लेकिन जो त्रेतानाथ का ठाकुर का मंदिर है वो भी अयोध्या में छावनी में है, और वो दिव्य मूर्तियां हैं जिनके माध्यम से भगवान राम ने अश्वमेध यज्ञ रचाया था।
जी जी जी। जी जी जी।
उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि भाई मैं अश्वमेध यज्ञ करूं, और अश्वमेध यज्ञ के लिए गुरुजी ने कहा कि फिर आपको सीता जी को लाना होगा, क्योंकि सीता जी वनवास में थी।
जी जी।
भगवान राम ने कहा कि ये मैं नहीं कर सकता, मैंने अपने माता को वचन दिया है, कैकेयी माता को वचन दिया है, अब तो मैं सीता वनवास में है, अब मैं ये नहीं कर सकता, तो उपाय और कहिए। तो फिर वशिष्ठ ऋषि ने कहा कि एक उपाय है कि आप जो सीता जी की प्रतिमा बनाएं और प्रतिमा भी अंगुष्ठ मात्र हो, क्योंकि आत्मा जो है अंगुष्ठ मात्र है।
हम्म। जी जी जी।
अब आप देखते हैं ना, कई लोगों ने अब ब्रह्म कुमारी वगैरह ने आत्मा क्या है सो स्टडी की है, तो इतनी लाइट है, इसलिए अंगुष्ठ मात्र, दिया का जलता है ना, तो ये आत्मा है।
रिसर्च किया है, बिल्कुल। जी। जैसे दिया सा जलता है वैसा उन्होंने। जी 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 जी।
तो इसलिए उन्होंने कहा ये तो ठीक है, तो फिर अगर सीता जी की मूर्ति बना रहे हैं तो मेरी भी बनवा दीजिए, तो दोनों से हो जाएगा, मैं भी बैठा रहूँगा। तो उस वक्त ये दिव्य मूर्तियाँ बनी हैं, शास्त्र अनुसार इसमें प्राण डाले गए, सब कुछ किया और अश्वमेध यज्ञ रचा।
हम्म। जी जी।
ये तो इसीलिए ये दो मंदिर अब एक तो मोदी जी की कृपा से और सबके सहयोग से की कृपा से बहुत अच्छा बन गया। और मैंने अभी उनसे निवेदन भी किया था कि हम इतने सक्षम नहीं हैं, आपको राम जन्मभूमि का तो हो गया, लेकिन जो भगवान ने अश्वमेध यज्ञ रचाया है उस जगह का जीर्णोद्धार होना चाहिए।
बिल्कुल सही, बिल्कुल।
और उन्होंने कहा ठीक है, अयोध्या में हमने सारे कॉम्प्लेक्स में प्राचीन मंदिरों से हम धीरे धीरे इनको सबको ठीक कर देंगे। बहुत अच्छी बात है।
हम्म, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है।
तो तो इस प्रकार से। और फिर यहाँ राजा जगत सिंह जी सोलहवीं शताब्दी में उनको एक ब्रह्म ब्राह्मण का श्राप लगा था।
हम्म,
उस कथा भी अगर कहे तो मैं दोहरा दूं थोड़ा सा।
हाँ प्लीज़ प्लीज़ दोहरा दीजिए थोड़ा सा।
तो मैंने पहले भी आपको बताया था कि यहाँ पर वैष्णव धर्म नहीं था, शिव और शक्ति की पूजा होती थी, इसीलिए ये तब से लेकर बलि प्रथा है।
जी जी। हम्म,
वैष्णव धर्म में नहीं है, लेकिन यहाँ पर शिव और शक्ति की पूजा करते थे। नाथ समुदाय को बड़ा मान दिया हुआ था, ये वो उस, उस काल की बात है। तो एक दिन वो मणिकर्ण जा रहे थे, तो रास्ते में टिपरी से कुछ ब्राह्मण मिले। टिपरी गांव है हमारे ब्यास नदी के इस तरफ।
जी जी।
तो उन्होंने कहा कि महाराज एक यहाँ ब्राह्मण है दुर्गा दत्त, उसके पास एक पत्था मोती है। पत्था कहते हैं शेर का, जो हमारी मेजरमेंट है।
शेर। जी जी।
तो फिर ये निश्चित रूप से आपके महल से चुराए हुए हैं, तो इन उनको वापस मांगी।
हम्म,
उन्होंने सिपाही भेज दिया कि जाओ भाई दुर्गा दत्त को बोलो कि लौटते हुए वो मेरा सामान दे दे, अगर मेरे मोती नहीं देगा तो मैं उसको परिवार ही समाप्त कर दूं।
मृत्युदंड मतलब।
उस ब्राह्मण को इतना दुख हुआ कि मैं विद्वान हूँ इसलिए मेरी ईर्ष्या हो रही है, और ये ईर्ष्या स्वरूप शिकायत की है, मेरे पास खाने में को कुछ नहीं घर में, मैं तो पाल बड़ा पा, पा, पालन भी बड़, बड़ी मुश्किल से अपने परिवार का करता हूँ। बड़ी दुखी होकर फिर उसने ये कहा, तय किया कि राजा के हाथ से मरने से अच्छा तो है मैं अपनी अपनी जीवन लीला खुद ही समाप्त करूँगा।
हम्म, जी जी।
उसने देखा जब राजा लौट रहा था तो वो बैठ गया घर में ताल ऊपर बंद करके परिवार को, और अपना मांस काट काट कर फेंकता रहा, ले राजा तेरे मोती। उसके फलस्वरूप राजा को कुष्ठ रोग हो गया।
कुष्ठ रोग कहेंगे क्योंकि खाने को वो उनको कीड़े नजर आते थे, पानी को उनको ये खून नजर आता था, खाना पीना छूट गया, सब कुछ छूट गया। बड़ा पश्चाताप किया। लेकिन फिर वो मारे मारे पूछते रहे कि अब इसका उपाय क्या है, गलती तो मेरे से हुई, मैंने कहाँ सोचा कि इतने से कहने से ये ब्राह्मण अपने आप को ख़त्म कर लेगा, मैंने तो धमकी के रूप में कहा था। तो फिर जब इस प्रकार की बात हो गई, उसके बाद एक सिद्ध पुरुष जो पयहारी महात्मा कहलाते हैं, वो उनका गलथा में राजस्थान में आश्रम है, वो वहाँ आए और झीड़ी जगह जो है नगर में, वहाँ पर वो पूजा करते रहे और उन्होंने अपने इस शक्ति से वहाँ से गुफा निकाल दी एक मणिकर्ण तक, और रोज़ नित्य वो मणिकर्ण स्नान करते थे, फिर वहाँ आकर बैठते थे और पूजा आराधना करते थे।
जी जी।
तो किसी ने कहा कि महाराज एक सिद्ध पुरुष आया है और आपके निकट ही है, नगर के पास है। हम उस वक्त नगर जो अभी सो नगर कासल है वो हमारा है था, तो उनका था, तो राजा का था, तो वहाँ ये राजधानी भी थी नगर, इसीलिए नगर नाम हुआ।
कैसल बना है। अच्छा, ओके। जी जी जी।
और त्रिपुरा सुंदरी हमारी प्रधान कुलदेवी है, उसका मंदिर भी है।
जी जी।
तो फिर उन्होंने कोई सिपाही भेजा होगा कि भाई ले आओ महात्मा जी को। महात्मा जी ने कहा हम नहीं आते, अगर राजा को ज़रूरत है वो आए। तो फिर गए उनके चरणों में पड़े। तो उनने ये कहा कि कोई बात नहीं, ये आपके जो हुआ है ये थोड़ी सी आपकी भूल रह गई, आपका अभिमान नहीं है, लेकिन ये
गलती से अकस्मात।
अकस्मात थोड़ी सी गलती हो गई। तो इसलिए आप अयोध्या से त्रेतानाथ ठाकुर की मूर्ति यहाँ लाएं और फिर उनको उनको राजगद्दी पर बिठाएं नरसिंह भगवान को, और अपने आप आप उनके सेवक बनेंगे और राजपाट भी आप उनके नाम से ही चलेगा।
जी जी।
उन्होंने मंजूर कर लिया और चले गए। मैंने वो भी बताया आपको कि अभी भी वो परिवार है
हाँ, ये पिछली बार बताया था आपने, लेकिन ये, ये थोड़ा सा आपने बता दो किस तरफ, कहाँ पर है परिवार ये?
भुंतर में, पाले भुंतर में, कात्यायन परिवार।
भुंतर में ये परिवार है। अच्छा, परले कात्यायन परिवार, हाँ
हाँ, अभी वो, वो हमको शालिग्राम कात्यायन भी, वो भी बहुत विद्वान थे। वो 103 साल या दो एक सौ पाँच साल की आयु में उन्होंने अपना देह त्यागी है।
हाँ, जो कात्यायन परिवार एक्चुअली अयोध्या से आए थे ना ये?
नहीं, अयोध्या से नहीं आए, ये राजा सुकेत के यहाँ ब्राह्मण थे।
नहीं। अच्छा। ओके ओके।
और ये शिष्य थे अपने पयहारी महात्मा जी के।
जी जी जी।
तो उन्होंने कहा मेरा शिष्य है, उसने गुटका सिद्धि की है, अयोध्या में ऐसे नहीं पहुंचेंगे, वो गुटका मुंह में रखेगा तो पहुंच जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार से गए हैं वो।
हम्म।
फिर उन्होंने
मैंने सॉरी टू इंटरप्ट, मैंने सुना है आजकल भी ना, मतलब अभी भी कुछ ऐसे सिद्ध पुरुष है गुरुजी जिन्होंने गुटिका सिद्धि अभी भी है किसी के पास, ऐसा मैंने सुना है।
भाई होंगे जो होंगे तो जो जो ये तपोवन है ना, ऋषिकेश वगैरह, ऐसी जगहों में ऐसे महात्मा रहते हैं।
हम्म। हो सकते हैं ना जी। उसमें होता है कि कुछ गज की दूरी, मैंने थोड़ा सा पढ़ा था इस गुटिका सिद्धि के बारे में, जब कहते कि जिसको जब उसको मुंह में रखते थे तो कुछ गज की दूरी, मतलब काफ़ी किलोमीटर का समय है, वो मुझे नंबर याद नहीं आ रहे, मिनटों में उड़ के या गायब होके पहुंच जाते थे।
तो वो उन्होंने फिर वहाँ नौकरी की।
जी जी जी।
इतने विद्वान ने वहाँ बर्तन साफ करने की नौकरी मिल गई।
हम्म। जी जी।
बर्तन साफ करते रहे, अपना परिचय दिया नहीं और नोट करते रहे कि विधान, विधि विधान, पूजा का सब कुछ का नोट किया।
जी जी। हम्म। विधान। हम्म।
जब सब सब कुछ उन्होंने कर लिया, फिर उन्होंने एक दिन जब मंदिर बंद हुआ, वो अंदर ही छुप गए, अंदर रह गए। ऐसे तो चेकअप होता था और मंदिर को बंद करने से पहले, तो वो रह गए अंदर। तो उन्होंने क्या किया कि भगवान की, सीता जी की, भगवान राम की और हनुमान जी की ये सारी मूर्तियाँ उठाई और चल दिए। तो फिर पूजा करने सरयू नदी के किनारे बैठे, तो उनके ब्राह्मणों ने पकड़ लिया कि तुम चोर हो, तुमने मूर्ति ले जा रहे। कि उन्होंने कहा मैं चोर नहीं हूँ, ये मूर्तियाँ हमारे राजा के यहाँ कुल्लू में ऐसा ऐसा स्थान है, उसके पयहारी महात्मा के आदेश से मैं आया हूँ। उन्होंने कहा हम नहीं देंगे। तो जब उठाने लगे, वो मूर्तियाँ नहीं उठी, इतनी सी मूर्ति उठा नहीं सके। तो फिर वो उन्होंने बड़े स्नेहपूर्वक भगवान से बात की कि तू हमें छोड़कर जा रहा है और उन उन पहाड़ों में एक दिन मेरी तुमको याद आएगी।
याद आएगी।
ये ये, ये इस इसीलिए यहाँ तब रघुनाथ जी आए और जो राजा जी थे हमारे पूर्वज, उनको उन्होंने राज त्याग, पाठ त्याग कर अब वो छड़ी बरदार हैं और जो छड़ी यहाँ है वो छड़ी जो है वो राजा जगत सिंह के ही टाइम की है, उसी समय की।
उस समय की, मतलब बहुत साल पुरानी।
और उसमें पीढ़ियों के छल्ले पड़े हुए सोने के, एक एक जब पीढ़ी जाती है एक छल्ला पड़ता है, एक छल्ला मेरा भी उसमें पड़ा हुआ है।
अच्छा। हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हम आपको अपने चैनल पर एकदम अनएक्सपेक्टेड चीजें आपके सामने लेकर आते हैं, आज भी हम ऐसी ही मजेदार डिटेल आपके सामने लेकर आए हैं, तो ध्यान से सुनना दोस्तों। इस प्लेटफॉर्म का नाम है खेलो स्पोर्ट्स, जो कि कुछ टाइम में ही इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म बन चुका है और आपको मौका देता है पूरा एक करोड़ रुपए जीतने का। अब इसके भी बहुत सारे रीजन है, उनमें से सबसे टॉप का है इनका 12.5% लूजिंग अमाउंट। इसका मतलब है कि अगर आप हारते भी हो तो भी आपको बोनस मिलेगा, है ना कमाल। साथ ही दोस्तों इसमें 5000 से ज्यादा गेम्स है और आप अपनी मनपसंद गेम चूज कर सकते हो, खेल सकते हो और जीत भी सकते हो। और आपको मिलता है 100% बोनस, जिससे आप अपने इनिशियल डिपॉजिट डबल कर सकते हो और लॉयल्टी पॉइंट भी मिलते हैं वो अलग से। और भी बहुत सारे रीजन है दोस्तों, तो जाकर आज ही एक्सप्लोर करो, क्योंकि कोई भी किसी भी तरह की केवाईसी नहीं लगती है, सिर्फ एक ही आईडी लगेगी एंड you are in. और पूरे प्रोसेस में कोई भी दिक्कत आती है तो 24/7 कस्टमर सपोर्ट आपकी मदद के लिए हमेशा खुला रहता है। तो दोस्तों देर किस बात की, अभी रजिस्टर्ड करो खेलो स्पोर्ट्स पर और पाओ 5 फ्री पॉइंट्स का बोनस। लिंक कमेंट सेक्शन में पिंड है दोस्तों। गेमिंग का मजा अब होगा डबल ट्रिपल सिर्फ खेलो स्पोर्ट्स के साथ। अच्छा,
तो वो है रघुनाथ जी की हमारे पास निशानी। तो इसलिए उन्होंने फिर रघुनाथ जी के ही प्रतिनिधि बनकर राज किया। और नरसिंह भगवान क्यों गद्दी पर बैठाए? क्योंकि हम क्षत्रिय हैं और क्षत्रिय हैं तो मांसाहारी हैं। तो भगवान राम तो नहीं थे, शाकाहारी थे। तो मांसाहारी होने के नाते उन्होंने कहा कि तुमको एक मैं अनुमति देता हूँ, हैं तो आप क्षत्रिय, और क्षत्रिय को जो है वो सब कुछ खाते हैं, तो फिर इसलिए आपको ये छूट दी जाती है।
छूट दी जाती है।
अन्यथा जो किसी को चढ़ाना हो देवते को, तुम अब चढ़ाएंगे नहीं, ग्रहण मत करना, प्रसाद के रूप से ग्रहण करना।
हम्म,
तो नरसिंह भगवान के लिए इसीलिए कहा जाता है नरसिंह भगवान की गद्दी।
हम्म,
और नरसिंह भगवान भी विष्णु रूप है, वो तो फिर आपको पता है, प्रहलाद की कहानी पता है।
विष्णु रूप है, बिल्कुल बिल्कुल, कहानी, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
तो ये इस तरीके से बात हुई। तो फिर फिर उन्होंने क्या किया कि भाई नगर में पहले ये मेला ठाकुआ है ना, ठाकुए में कृष्ण भगवान का मंदिर है, वहाँ पर मेला करते थे।
हम्म हम्म, जी जी। पहले दशहरा अपना नगर में होता था?
हरिपुर, हरिपुर ना, तो क्योंकि हरिपुर में मैदान था और नगर में हमारा घर था।
अच्छा, यहाँ नहीं होता था पहले। अच्छा, राजधानी? हम्म। अच्छा।
तो फिर उन्होंने ये जगह उनके मैदान, ये जो ढालपुर मैदान है, ये रोपे थे।
हम्म।
और रेवेन्यू में अभी भी रानी के रोपे हैं।
जो ग्राउंड है ये।
हाँ तीन सौ, साढ़े तीन सौ बीघे की जगह थी और कूल लगती थी।
अच्छा। ओके।
कूल तो अभी भी है बनी हुई। वो जो आपका पोस्ट ऑफिस है, पानी आता है कभी कभी बहुत, वो तो नालियों का आता है, लेकिन वो कूल थी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। हाँ। कुल थी अच्छा।
तो फिर जगह कहा कि भाई बड़ा ग्राउंड चाहिए, तो फिर ये बड़ा ग्राउंड था, बड़ी जगह थी, तभी तो शाड़ बोलते हैं इसको।
हम्म। हम्म। हम्म।
शाड़ हमारे यहाँ बोलते हैं ज़मीन को, बड़ा किसी का खेत है वो शाड़ है।
जी जी। शाड़।
हाँ, तो रानी के रोपे थे।
जी जी।
तो फिर उन्होंने दान कर दिया कि भाई यहाँ मेला करना है और कुल्लू में 360 देवते हैं मुआफीदार, उनकी हमने सबको बुलाना और ये करना। तो तब ये तय हुआ और फिर जो देवता थे उनको मुआफ़ी दी। मुआफ़ीदार देवता तब हुए जब उनको पैसे मिलेंगे। को जो रेवेन्यू कलेक्शन थी उसमें से उनको कोई हिस्सा मिलता था, उससे देवताओं का खर्चा चलता था।
हम्म। जी जी जी।
और फिर जब वो आने लगे तो उनको फिर भूमिदान सारी जगह में राजा ने दिया। इसीलिए उनको माफीदार देवता बोलते हैं। और जो माफीदार नहीं है, जिनको नहीं मिली भूमि, वो हैं।
हम्म।
तो इसीलिए उन देवताओं को ये आवश्यक था कि विजयदशमी के दिन आना, नहीं तो उनकी पेशी भी लगती थी।
अच्छा।
और मेरे को बताया जाता है कि बहुत अभी धर्मशाला जब अब राजपाट था उस वक्त, तब तक जागीरदार बने थे, तो देवता बुंगड़ महादेव विजयदशमी को नहीं आया और अकारण एब्सेंट रहा।
हम्म। अच्छा।
तो उन्होंने रिपोर्ट की, वहाँ ब्रिटिश लोग बैठते थे उनके पास कि भाई इस देवता ने के कारदार ने देवता नहीं लाया है, तो इस कारदार को दंडित किया जाए।
जी जी। लाया। हम्म।
और इस बहाने उस अधिकारी ने जो ब्रिटिश का था कि वो उसने उसने समन कर दिया देवता को लाओ। धर्मशाला देवता को आया और तब ये उसने छोड़ा इन लोगों को।
हम्म
ये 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 भी हिस्ट्री में आता है।
हिस्ट्री में आता है ना। हम्म।
तो इसलिए इतना अधिकार था।
हम्म।
अब तो क्या है, अब अब तो ढालपुर सरकार का है।
हम्म। कभी कभी मैं ये सोचता हूँ ना, जैसे मान लो हमारी ग्राउंड की जो खूबसूरती है ना जी, वही हमारे कुल्लू की बड़ी अच्छी खूबसूरती है।
देवदार के वृक्ष थे चारों तरफ और बहुत जगह बड़ी बड़ी लेवल जगह थी।
हम्म। चारों तरफ।
अब क्या बोले, अब देखते देखता हूँ कभी कभी जहाँ रथ जहाँ पर लंका का
हम्म।
दहन।
दहन का वो ग्राउंड है, उस ग्राउंड को तो ट्रैफिक ने इतना भर दिया है, इतना भर दिया है, घरों की मिट्टी, गंदी मिट्टी वो फेंकते हैं और वहीं पर कचरा फेंकते हैं, वहीं पर अब पार्किंग होती है। तो अब क्या करना।
मुझे ऐसा लगता है सर कि अगर हमारे ग्राउंड ख़त्म हो जाएंगे ना ये, तो हमारी कुल्लू की ना खूबसूरती पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मनाली में और मन प्लीज़ प्लीज़।
मैं एक मैं एक बात कह रहा हूँ, हर मीटिंग में बोलता हूँ कि एक दिन आएगा कि हमको दुशहरा करने के लिए कोई बिहार मांगनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
ये क्या है, ये मैदान तो सिकुड़ रहा है, सिकुड़ रहा है, सिकुड़ रहा है, अब क्या करना।
बिल्कुल।
तो ये हालत है।
चलो ये हम्म।
तो ये चलो इस बात को तो छोड़िए, अब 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 का दुशहरा जो है, अब जो दुशहरा कमेटी बनी है, तो दुशहरा कमेटी बनी है, लेकिन एक बात मैंने इस मीटिंग में भी कही कि ये मैदान कामधेनु है।
हम्म। क्या लग रहा है आपको, क्या चेंजेस है, बदलाव? हम्म।
इस मैदान में जब दुकानें लगती हैं, उसका किराए से जो पैसा आता है वो बहुत है देवताओं के नजराना देने के लिए।
हम्म।
और जो आपके कला केंद्र के प्रोग्राम वगैरह है तो वो जो होते हैं उसके लिए डोनेशन भी आती है, सरकार भी देती है, और ये अपने आप भी डोनेशन कलेक्ट करते हैं। और उसके साथ साथ इस मैदान में तंबोला, बॉक्सिंग, ये सब चीज़ चलती है।
जी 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 जी।
अब दुशहरा कमेटी में चेयरमैन तो सरकार का प्रतिनिधि होता है, डीसी वाइस चेयरमैन होती है। अब डीसी की कितनी चले या क्या दोनों में तालमेल हो तो तो ठीक चलता है।
हम्म।
अभी ये इस बार मुझे जब मैं गया एक मीटिंग में तो प्रोसीडिंग में देखा कि ये दुशहरा का जो फंड है इसमें घाटा है। ये पहली बार घाटा हुआ
अच्छा, आज तक की हिस्ट्री में।
आज तक के, जो जब मैं जब से मेरे मैंने होश संभाला तब से लेकर पहली बार सुना, नहीं तो ये उसमें बैलेंस रह जाता था 25 से 30 लाख, कभी-कभी तो और ज़्यादा भी रहता था, इसमें बच जाता था।
बच हम्म। बच जाता था।
ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ? और फिर देखिए पिछले साल तंबोला से 60 लाख मिला,
हम्म।
क्यों? जब करोड़ों रुपया मिलता था तो करोड़ों रुपए में देते थे, वो साठ लाख में किस बोली पर दे दिया? ये रहस्य है, इसकी मैं बात नहीं करूँगा। फिर मैंने ये भी कहा कि सीपीएस साहब आप सुंदर हैं और नाम भी सुंदर है, तो कृपा करके काम भी सुंदर करो।
मतलब
मतलब कि आप इस चीज़ को देखो, मैंने कहा इंक्वायरी करो, जो जिसका दोष है उसको दंडित करो।
हम्म, इससे तो सर फिर तो हमारा जो दशहरा है वो पारंपरिक कम और व्यापारिक और कमर्शियल ज़्यादा हो रहा है, तब तो हमें इसका बड़ा नुकसान होगा।
तो, तो, तो वो एग्जैक्टली जो ऐसा है ना, फिर फिर दुकानदार भी कितना निकालोगे दुकानदार से, कितना निकालोगे दुकानदार से,
हमारा तो संस्कृति खत्म हो जाएगी। हम्म। जी जी जी।
है? सारा एक है सारा अब कमर्शियल होगा। और पिछली साल भी इसी प्रकार से हुआ। और जो जिन चीज़ों की बंदिश है रघुनाथ ग्राउंड में, क्या कौन कौन सी चीज़ें बंदिश है?
जी जी।
जुआ बंदिश है। कभी बैठकर भी खेलते थे लोग ताश ना, तो मेरे को अपने पिताजी की याद है, वो मारते थे उनको डंडे से कि भागो यहाँ से।
अच्छा। हम्म।
और फिर ये रथ खुले में था, फिर लोगों ने रथ की आस्था में तो फिर बैठ जाते थे, बैठ खुले रथ पर शराब भी पी लेनी।
अच्छा।
फिर मैंने फिर ये गैरेज बनाए और इन गैरेज में बंद करना शुरू किया।
पहले रथ मतलब बाहर ही होता था।
ग्राउंड में रहता, तभी तो बारह साल में एक दफ़ा बनाते थे ग्राउंड। सारे लोग प्रणाम करके जाते थे।
हम्म।
टाइम ये आया कि सारे लोग बैठते हैं उसके ऊपर।
बहुत बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है।
ये ये चीज़ें हुई है। तो अब अब चलो इस बात को तो अब ठीक है, अब जो हुआ सो हुआ। तो मेरा जहाँ तक अपनी संस्कृति है उसको संजोए हुए रखने में मुझे देवी देवताओं का बड़ा आशीर्वाद भी है और येन केन प्रकारेण मैं लड़ाई करके भी करता हूँ इन संस्कृति की बात। अब सारे लोग आजकल अब आपके धाम लगती है ना, तो ब्राह्मण लोगों को ये ये यूनिफॉर्म में रह गई धोती, नीचे दरी बिछा देते हैं और कारपेट पर चलते हैं। बोटी ने धोती किस लिए लगाई है पता नहीं। मैं मैं तो कहता हूँ समय आ गया कि पजामा दो, काहे को इसको बेचारे को सर्दी में भी धोती लगाते हो। जब हम ही बैठ गए, हमने सब कुछ छू लिया तो हो गया।
तो जहाँ तक हमारी अब बात है, यहाँ भी घर में एक कई जगह तो है ना, कुछ लोगों के लिए अलग से नहीं, जो रघुनाथ का प्रसाद है, रघुनाथ का जो परोसते हैं हम यहाँ, परोसती दफ़ा हम बिल्कुल नंगी धरती रखते हैं और उसी में जाएंगे ब्राह्मण, उसी में चलेंगे। बार बार गर्म पानी देते हैं पाँव धोने को, अगर ठंडा है तो फिर वो उससे बो, बोटी से नहीं छूता। क्यों? शुद्धता से होता है ये, ये संस्कृति है हमारी। और देवता, अब देवता अब आते तो बहुत हैं, लेकिन ऐसा हो गया अब कि देवताओं को बड़े शांति से चलना चाहिए। अब नौजवान आए हैं तो होड़ लगती है, भागते हैं और ऐसे भागते हैं कि किसी के रथ के डंडे लग जाए तो खत्म हो जाए।
बिल्कुल भारी नुकसान।
ये ये गलत है।
हम्म।
तब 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 एक आया था बयान, तो वो किसी ने गलती से बोल दिया। किसी ने कहा कि अब साठ साल से ऊपर और अठारह साल से नीचे आप ना आए रथ के निधि।
ये कटिंग थी, ये फेक न्यूज़ थी सर?
फेक न्यूज़ थी, किसी ने बोला होगा, किसी ने बोला। अब बात एक है, एक मूल बात थी कि इस प्रकार से ये चर्चा हुई थी, सभी थे मीटिंग में, तो मैं तो नहीं था, मेरा बेटा था, कारदार था, तो वो गया था कि अठारह साल उम्र भी देख दी कि अठारह साल, अरे बाबा अठारह साल नहीं, आप ये बात कहते कि जो बच्चा अपने को संभाल नहीं सकता, सक्षम नहीं है, वो मेहरबानी करके ग्राउंड में तो आए, दूर से माता पिता उनको उसको दिखाएं।
दर्शन करे। जी जी जी।
और महिलाओं की भी कमज़ोर होते हैं तो फिर रथ के नीचे आने का खतरा होता है, वो इसलिए आप भी आने तो आप देख सकते हैं।
खतरा होता है।
उन्होंने भी लिख दिया आग घर बैठे,
मैं आपको बताता हूँ पूरा, मैंने पढ़ा है वो, उसमें इसमें ये लिखा था कि 18 साल से कम और 60 साल से ऊपर के लोग दशहरे में ना आए।
तब तो मेरे मेरे को भी इनकार हो गई।
और गुरुजी मैं आपको बताता हूँ, नीचे का कमेंट लिखा हुआ था, तब तो महेश्वर जी को भी पाबंदी लग जाएगी। तो ये नीचे कमेंट किया था किसी ने। तो फिर मेरा ये सवाल भी था आपसे, चलो आपने बहुत अच्छे से, चलिए आपने क्लियर कर दिया।
नहीं नहीं नहीं, अभी फिर मैंने उस दिन मीटिंग में भी क्लियर किया, मैं कहा जो सक्षम लोग हैं, कई लोग मैं कहा सत्तर अस्सी अस्सी साल के भी ऐसे डंडा मार के चलते हैं, इनके गांव में हमारे कहीं एक इनके पास एक, एक उसके आदमी छियानवे साल उम्र हो गई अभी, वहाँ का मान हीरू हीरू
हम्म। बिल्कुल, हमारे पुराने बुजुर्ग, हाँ। हम्म। कमांद में जानता है हीरू क्या लगे?
नानू, अच्छा।
हाँ।
हाँ।
रघुनाथ का सेवक है, अभी भी आता है।
अच्छा।
हाँ एक शिवराम वो तो चला गया, शिबू भी था, ये दो थे शैली बाई का, आपके यहाँ बदा में थे, ये दो ऐसे आदमी थे।
हम्म।
कईयों का जैसे मैं अगर जो आदमी कमज़ोर है तो वो वो पच्चीस साल का भी हो सकता है, भाई अब बीमार हूँ तो क्या करें। तो ये ये मैंने कहा जो सक्षम है वो रथ का हाथ लगाएं, जो सक्षम नहीं है, अक्षम है तो फिर आए दर्शन करें
हम्म। हाँ। नहीं है। दर्शन करें। भगदड़ में छोटी सी गलती को क्यों अपने मौत का जिम्मेदार बनाना ना,
ना नहीं नहीं फिर दुर्घटना हो जाए तो रथ के नीचे आदमी आए तो फिर क्या हुआ, कि भाई रथ यात्रा में ऐसा हो गया।
कितना बड़ा वो चलता है। हम्म, आज तक कभी हुआ ऐसा?
नहीं, अभी पद देखिए ना उसमें है क्या, ये यहाँ सर्वधर्म संभाव भी है।
नहीं हुआ, भगवान करे कभी हो भी ना।
रथ खींचने में कोई किसी को रोक नहीं है। और रथ पर कौन कर जाता है?
हम्म।
जिस रथ को मैं तो नहीं जा सकता, मेरा परिवार भी नहीं जाता है, हम जहाँ से वो नास है उसके ऊपर चढ़ ही नहीं सकते।
आप नीचे ही मतलब परिसर से नीचे पे,
नीचे नी, नीचे से बल्कि प्रधानमंत्री से वो नास है उसके ऊपर चढ़ ही नहीं सकते।
आप नीचे ही मतलब परिसर से नीचे पे।
नीचे नी, नीचे से बल्कि प्रधानमंत्री जी आए थे, उन्होंने कहा कहाँ तक, मैं कहा महाराज यहाँ तक, यही बस, उन्होंने वहाँ माथा टेका।
हम्म।
और क्या है ये सर्वधर्म संभाव? अब देख लीजिए, लोहार अनुसूचित जाति है ना, उसको ये अधिकार है कि वो उसके ऊपर बैठता है रथ पर, हम घसीटते हैं निचली मंजिल में, ऊपर तो नहीं, ऊपर पुजारी, बीच में भाटू जो सीढ़ी पर खड़े होते हैं, और जो ये कामदार हैं, अच्छा तरखान एक हाथ में उसके पास थावी है, तो एक ये सुए के सुए के जो ये ब्रह्मा का सुआ है ना गांव, वहाँ के थावी है, एक हाथ में उसकी वो बहली उनिया, इस तरह से वो रथ को पकड़ के रखता है।
निचली मंजिल में, ऊपर तो नहीं निकलनी। जी जी। हम्म।
वो क्यों?
हम्म।
कि भगवान ना करे कोई नीचे आ जाए ना तो रस्सा काटेगा।
हम्म।
और मीनदार जो ब्रेक लगाने वाले आठ आदमी है, आठ ही आत अनुसूचित जाति के।
हम्म। हम्म। उसको घुमाते कैसे सर?
शराज, शराज गांव के, शराज यहाँ, ये इन्हीं के पास, हाँ वैली में है।
शिराज, शिराज गांव के। अच्छा, शराच, ये शराच तुम्हारे आप, आप अच्छा पाना लगा, ओके।
तो वो लोग हैं आठ लोग। ये सर्वधर्म संभाव है।
हम्म, बहुत अ, मतलब एक पूरी व्यवस्था बनाई गई है ना पूरी।
व्यवस्था बनी है। अच्छा अब गुर है,
हम्म।
हमारी हिडम्बा हमारी कुलदेवी है, हमारी सभी कुलदेवियों का गुर जो है हरिजन है।
हम्म।
और कहाँ बैठते हैं? यहाँ।
हम्म। आपके परिसर में अंदर।
हाँ? तो ये जो है ना, मनु ऋषि को लोग गाली देते हैं, उन्होंने व्यवस्था की थी एक कि भाई पंडित लोग धर्म कर्म करें, क्षत्रिय लोग रक्षा करें, वैश्य लोग व्यापार करें, और जो चौथा चरण है तो वो फिर सहयोग करें, सेवा करें, सबका काम दिया है।
हम्म। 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 युद्ध की तैयारियों में सहयोग करें, हथियार बनाएं वगैरह। जी जी जी।
इसी प्रकार रघुनाथ जी का जो काम है भी बटा हुआ है, भी बटा हुआ है।
जी जी। जी जी जी। हम्म।
ब्रेक लगाना सबसे बड़ी बात, कंडक्टर होता है, है?
हम्म, बहुत ही जी जी जी। हाँ।
तो वो मीणदार बोलते हैं, वो लकड़ी लाते हैं तो उनको वो फिर घुमाते हैं इस रथ को।
हम्म। हम्म। और अ, सर एक घुम- मतलब जैसे रथ को ना स्टीयरिंग है उसको कुछ उसको डायरेक्शन कैसे दी जाती है कि किस तरफ जाना है?
नहीं नहीं, वो आगे आगे को जो आदमी है और ऊपर से उनका तालमेल होना चाहिए।
अच्छा।
अच्छा, फिर वो लाल और हरे झंडे कर दिए अब हमने।
हम्म।
अब पहले तो लोग आवाज़ देते थे, अब ये इस इस हल्ले में कौन अब सुनेगा, है ना।
सुने आवाज। हम्म।
तो फिर अगर कोई रुकना चाहिए तो फिर वो लाल झंडी दिखा देता है, फिर चलने की हरी झंडी दिखाता है, वो पुजारी के पास होती है, एक के पास।
हम्म हम्म हम्म, पुजारी के पास होती है वो।
तो हमने तो जितना सिस्टम करते हैं करना भी चाहिए और करते भी हैं।
हम्म।
और फिर देख लीजिए रघुनाथ जी के पास ऊपर से चरणामृत भी मिलता है, सब कुछ मिलता है। तो जैसे बोलते हैं ना, मनु ऋषि को कभी कभी लोग बोलते हैं कि उन्होंने हमारे को दलित बना दिया, उन्होंने हमारे को ऐसा कर दिया, हमने उन्होंने उन्होंने तो अगर आप देखेंगे मनु ऋषि की पिंडी गुर के वहाँ पर है, वहाँ उत्पत्ति हुई है, और वो हरिजन है जो देवी का गुर है।
हम्म। हम्म।
और हिडम्बा को देवी का गुर श्रृंगार करता है, पूजा नहीं करता, पीड़ नहीं,
हम्म। हम्म। और मैंने सुना, मैंने ऐसा भी सुना है हडिम्बा माँ को वहाँ शाम के समय फिर वो अ, जो मोहरा है उसको खोल दिया जाता है।
नहीं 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 नहीं, ये झूठी बातें हैं, ये चार छः बातें तो ऐसे ही बन गई।
अच्छा नहीं, लेकिन श्रृंगार भी उतारन। अच्छा। ऐसे ही है।
अब ये फिर मैंने फिर ये कहा, एक जो अनाउंसर होते हैं वो कहते हैं कि भाई जब तक बेखली की माता सिग्नल नहीं देती तब तक रथ नहीं चलता। मैंने कहा कैसे, क्या सिग्नल भाई?
हम्म।
मैंने कहा वो लोग इंतज़ार करते हैं, जैसे ही यहाँ से हम प्रस्थान करेंगे पार को, वैसे ही देवी को भी लाकर लाते हैं और देवी ऊपर से दर्शन करती है। अगर लेट हो जाए तो हम रोकते, हम, हमारा कसूर तो है नहीं, देवी के समय, समय में आती है।
हम्म। हम्म।
इसी प्रकार बिजली महादेव जो गुण लगना रथ में, वो तब लगेगा जब महादेव आएगा।
हम्म।
मतलब हम हाथ लगाएंगे, महादेव की इंतज़ार करेंगे, तो महादेव पहले दिन आता है।
हम्म।
और बिजली महादेव नहीं होगा तो जवानी महादेव होता है, फिर क्या है उसका भी, पर इनका है इस बात का।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जी।
एक अनाउंसर ने क्या बोलता कि भाई रथ सारे नौजवान खींचो, आपका बेटा हो जाएगा। वो बेटे के उसमें हमारे को भी रगड़ देते हैं, बड़ा शौक से उठाए।
हम्म।
मैंने कहा यार ये अनाउंसमेंट बंद करोगे बेटा हो जाएगा, वो तो बेटा बेटी तो भगवान देते हैं।
हम्म। जी, जी, जी।
तो इस प्रकार की बातें हैं। तो मैं अभी तक तो मानता हूँ कि भगवान की कृपा से मैंने जो अपने बुज़ुर्गों से सीखा था, हमने वो उसको हम निभाते हैं। मैं चाहे राजनीति में हूँ, चाहे मैं अपनी संस्कृति में हूँ, मैं बड़े ब्लंट किस्म का आदमी हूँ, मुंह पर बोल देता हूँ।
हम्म।
को जो बात पसंद नहीं आती तो बोल दीजिए, फिर किसी को बुरा लगे चाहे अच्छा लगे। तो इसीलिए फिर मैं इस प्रकार से कहलाते हैं। फिर कोई लोग जब जाते थे इनके गांव में तो सड़क रोक दी इन्होंने कि दे भाई ये तो बननी नहीं, ऐसे पहाड़ में कहाँ आएगी, हमारी ज़मीनें खर-, खराब हो जाएंगी।
कमाल है। अच्छा। हम्म।
और इनके गांव में उस वक्त दस पंद्रह बूढ़े ऐसे थे कि सड़क के विरोध में, इनके सारे बुजुर्ग।
हम्म।
अरे क्या करूं अब। अच्छा फिर मैं दशहरे का टाइम भी तो, मतलब दो महीने थे रहे हुए, तो दो किलोमीटर र-, पीछे रह गई सड़क। फिर गया मैं, मैंने सारे बूढ़े इकट्ठे किए, मैंने कहा भाई दो यार ज़मीन, आपके बच्चे भी फिर ऐसे ही करेंगे, आपको सड़क चाहिए, ब-, फिर आप याद करेंगे मेरे को सड़क है।
हम्म।
तो वो क्या बोला मैंने, मैंने कहा देखो आपने दशहरे में आना है ना, आप सब रघुनाथ के चाकर हैं ना। बोला हाँ पैदल आएंगे हम। पैदल आएंगे नहीं, मैं कहा अब हमने बूढ़े हो गए तो फिर भी तो आना है ना।
हम्म।
तो ऐसा करो कि अगर आपने जगह दे दी, दो महीने रहे हैं और एक दो किलोमीटर सड़क है, मैं अपनी जीप भेजकर आपको उस गाड़ी में बिठाकर ब-, रघुनाथ के यहाँ से पहले दिन आओ चाकरी में और घर पहुंचा के दूंगा। और वो वायदा मैंने किया है।
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
बहुत खूबसूरत।
तो राजनीति में सच बोल के भी चलती है, ये नहीं है कि झूठ बोलो।
हम्म। हम्म।
जो झूठ बोलता है बड़ा आनंद आता है कि हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, तालियां बज जाती है। मैं हो जाएगा कभी नहीं बोलता, बोल दिया तो फिर प्राण जाए पर वचन ना जाए।
हम्म। राजा का धर्म जो है।
नहीं नहीं, मैं <laughs> राजा पाठ तो नहीं है, मेरी बात ये मशहूर है, बोलते हैं कि झाड़ भी देता हूँ मैं फिर कि भाई यार ऐसा ऐसा है, और अभी भी अपनी बात कहनी है तो स्पष्टता से कहनी।
हम्म। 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 तो जैसे ये आपकी बात बहुत अच्छी लगी मुझे कि जैसा आपने कहा ना कि राजनीति को सिर्फ झूठ बोल के ही नहीं चलाया जा सकता, सच बोलकर भी चलाया जा सकता है। तो ये मुझे लगता है जिन जिन के दिमाग में ये बैठा है कि अगर हमें राजनीति में आना है और हमें झूठ से ही चलना है, तो उनके दिमाग क्लियर हो गए होने इस बात को सुनकर, मुझे लग रहा है।
और देखिए आपको पूछ लीजिए मेरे बारे में ना कि भाई ये महेश्वर सिंह कैसा है, बोला जी जब उसने एक बार ना कर दी ना तो काम फिर कभी नहीं होता, जब औरों के पास भी जाते हैं, और हाँ कर दी तो बिल्कुल होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हाँ, उसकी हाँ ही बहुत बड़ी है और ना भी बहुत बड़ी है।
हम्म। हम्म। देवता नाग धुम्बल जी है ना, वो भी काफ़ी मशहूर है देवी देवताओं के बीच में, जैसे सुना है मैंने और देखा भी है उनको, एक ट्रैफिक डीएसपी की एक उपाधि दी गई है, उसके बारे में पता है मुझे? क्योंकि इसके बारे में मुझे नहीं कुछ पता।
नहीं, वो है ये ये तथ्य ऐसा है ना कि ये नाग धूमल जो है ये बहुत तेज देवता है और सर्प की तरह चलता है।
वो कार्य क्या है उनका, किस वजह से दी उनको? हम्म। हम्म।
और जब जब जाते हैं ना तो ऐसे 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 करके ही जाएगा, लेकिन अब कंट्रोल तो होना चाहिए ना।
हम्म।
तो ये फिर छोकरे उनका ना नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। वो अब कभी कभी तो किसी आदमी को टारगेट करके उसके पीछे भगा देते हैं।
हम्म।
तो मैं तभी बोलता हूँ भाई ऐसा मत करो, ये ये देवभूमि में भगवान ना करे कोई किसी के माथे में लगे तो पहले तो खाली मैदान होता था, अब लोग बड़े भीड़ में अगर कोई मर गया तो क्या हुआ,
अच्छा, ऐसा नहीं करना जी, बिल्कुल। हाँ, हमारे दशहरे की बदनामी हो जाएगी इस तरीके से अगर ऐसा हो गया तो।
तो तब हम कह रहे हैं, तब फिर अब एसपी साहब भी अच्छे हैं, तीन चार मीटिंग्स की हमने कि यार अपनी संस्कृति को बदनाम मत करो।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ आकर आप टारगेट करते हैं कि पता नहीं जिससे किसी अब नहीं बनी तो फिर दौड़ दिए, ये नहीं ठीक है, ये ठीक नहीं।
हम्म। हम्म। ये आपने अच्छी बात की। आए थे आज एसपी साहब भी मेरे वहाँ अकेडमी में आए थे, उनके साथ भी आज शूट किया हमने, तो काफ़ी अच्छी बातें की उन्होंने भी। तो जैसे कि दशहरे में देवी देवताओं के कुछ ऐसे प्रमुख देवी देवता जो कि जिनके बिना, ऐसे तो सभी देवी देवता सर्वोत्तम है, सर्वप्रिय है, लेकिन फिर भी कुछ एक ऐसे देवी देवता जो कि इनिशियल सबसे पहले होते हैं और उनका दशहरे में बहुत ज़्यादा महत्व होता है, वो कौन कौन से हैं?
सबसे ज़्यादा तो हिडम्बा।
माता हिडिंबा, जिसको दादी हिडिंबा।
हिडम्बा जब तक नहीं आती हम खाना नहीं खाते।
अच्छा।
और हिडम्बा के आने के बाद रघुनाथ जी की छड़ी के साथ जाते हैं हम, तो अस्त्र और शस्त्र पूजा होती है। दशहरे में शस्त्र पूजा होती है, वो सारी संस्कृति है। जब रण में जाना तो शस्त्र पूजेंगे पहले, घोड़ घोड़ पूजन, अश्व अश्व पूजन भी करते हैं, यहाँ वो पूजन करते हैं हम, फिर उसके बाद खाना खाते हैं।
जी जी। हम्म।
तभी हम हिडम्बा के देवदूतों को बोलते हैं कि यार कृपा करके समय पर आओ, समय पर आओ।
हम्म।
हम लेट होते हैं तो बोलते हैं महेश्वर सिंह ने लेट लाया रघुनाथ। मेरे हाथ में क्या है? मेरे हाथ में कुछ नहीं, आपका सहयोग।
हम्म।
तो इस बार भी हमने एक स्पेशल व्यवस्था की है कि भाई आप 12 बजे से पहले पहले यहाँ घोड़ पूजन होना चाहिए। हमको फिर रथ यात्रा को टाइम लगता है, टाइम लगता है, तो फिर जल्दी जल्दी में जाना भी मुश्किल होता है।
टाइम लगता है बिल्कुल। हम्म।
दूसरा, देवताओं की भीड़, इतनी भीड़ हो जाती है क्योंकि एक ही रास्ता है कि वहाँ पर तो फिर हमको बड़ी मुश्किल से निकलना पड़ता है। तो कारदार संघ को भी अभी भी और सभी देवड़ों से आपके माध्यम से भी, भी आज भी ये अपील करूँगा कि भाई सहयोग दें, टाइम में आए।
हम्म।
और एक दिन पहले भी तो तुम आ सकते हो, जो आते हैं पार से, तो फिर भीड़ कम हो जाएगी। अब संख्या बढ़ रही है, अब रास्ता यही है और लोगों ने तंग कर दिया है, और अगर ये किसी दिन दिक्कत आ गई तो फिर क्या होगा।
हम्म। बिल्कुल।
और फिर दशहरा तो जब लोग दूरों से आते हैं, दूर दूर से गवर्नर आते हैं, सब, सब बड़े बड़े सरकारी अफसर आते हैं, एम्बेसडर्स आते हैं, वो क्या सोचेंगे हमारे बारे कि भाई महेश्वर सिंह ये पार बैठा है तो ये तो एक आदमी का रूल है तो तब नहीं होगा। तो मैं अकेला नहीं, सहयोग है ना, तो संस्कृति के लिए मैं तो चाहे जान दे दूँ।
हम्म। हम्म। तीन ऐसी चीज़ है ना जो आपको लगता है कि दशहरे में कटाक्ष रूप से वो चेंज होनी चाहिए, जिससे कि हमारी संस्कृति भी बचाई जाए और आने वाली दुर्घटनाएं भी बच जाए। कोई दो तीन चीज़ें ऐसी बता दीजिए जो आप चाहते हो कि ये चेंज होनी ही चाहिए, या पहले वैसी कोई व्यवस्था थी या नहीं आप अपने तरीके से कोई व्यवस्था।
आप देखेंगे जो मैं लेटर लिखूंगा ना, अब मैंने लिखना छोड़ दिया इस बार।
जी जी। अच्छा।
मैं वो पूरा लिखता था कि इतने बजे चलेंगे हम, इतने बजे ऐसा करेंगे, अब ऐसी व्यवस्था है, इस ग्राउंड में पार्किंग, ये पार्किंग नहीं करवानी चाहिए, कीचड़ हो जाएगा तो हम रथ रथ घसीटने से भी रह जाएंगे, आप ये सारी चीज़ें करो, ये क्या कर रखा है, ट्रक पार्किंग के रखी है करके। फिर वो अभी देखो जितनी गाड़ी है वहाँ फिर कीचड़ ही कीचड़।
जब आपको याद होगा जब वो प्रधानमंत्री जी आए थे तो उस बारिश में रात दूसरे दिन रथ लाना हमके, हम तो डर गए थे, कीचड़ ही कीचड़ था कि प्रभु की ऐसी हुई कि पत्थर बीच में नहीं था, वो मिट्टी मिट्टी थी और रथ बड़ी स्मूथली आ गया और उस वक्त तो धूप हो गई।
हम्म। निकल गया। हम्म हम्म हम्म,
तो फिर ये चीज़ें तो सब सहयोग से होगी, अकेला एक आदमी मैं कुछ नहीं कर सकता।
जी जी जी। तो बेसिकली आप चाहते हैं कि हर चीज़ की टाइमिंग हो प्रॉपर और ग्राउंडों की जो व्यवस्था है वो भी।
प्रॉपर। अच्छा, जो टाइम दूंगा उससे पहले बैठूंगा कि भाई मैं आ, आ जाऊँ।
हम्म। हम्म।
ये मेरा आदत है।
हम्म।
गांव में भी जाता था तो मेरा टाइम होता था तो गांव वाले बोले ये पूजना ते ही चला चला चला।
हम्म हम्म।
<laughs>
तो एक तो आपने ग्राउंड की बता दी, ग्राउंड को मेंटेन करना भी ज़रूरी है है ना?
ज़रूरी है।
ज़रूरी थोड़ी हर जगह हमने पैसे ही देखने।
और जो कंस्ट्रक्शन है वो भी ज़रूरी है कि अब ना करें फर्दर कंस्ट्रक्शन।
हम्म। जितनी बिल्डिंगें बननी थी बन गई।
बिल्डिंग थोड़ी अभी एक बूम बना रहे थे, मैंने कहा यार ये क्या कर रहे हो तुम? कि जी वो मलान ये क्या क्या पार है जो जो हमारा मैदान है वहाँ पर जो ऊपर की साइड है जहाँ से रथ रहता है शांगरी वालों की कोठी के पास, राजा शांगरी के, वो हमारा रास्ता है जलेब का भी और रघुनाथ जी का भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ पर वो एक पार्किंग बनी है बैंक के बाहर, और उस पार्किंग में एक बूम लगा रहे हैं और उसका पास एक ऐसा ढारा बना रहे हैं कि मैंने कहा यार क्या कबूतर खाना बना रहे हैं, तुम सुंदर बनाओ ना, हमें उसकी आपत्ति नहीं है।
जी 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 जी। यस यस यस। हम्म। हम्म। हम्म।
और एक जो नीचे से ऊपर को पार्किंग में आना है वो सीधे सीधा वो होटल है पार, उसके पास क्या रख कर रखा है जैसे समझना एक कुआं है मौत का, और उसके अंदर से पौड़ी है।
हम्म।
और जब दोपहर में रात को लोगों ने सारे चारों तरफ गंदा करते हैं, आड़ मिल गई ना,
हम्म।
तो बोला मैंने। और अब आपका कोई प्रश्न है तो बोलिए।
बस अब आखिरी में चल रहे हैं हम यही कि हमारा जो दशहरा है वो हर बार की तरह अच्छे से रहे, अच्छे से लोग आएँ, मज़ा करें, घूमे फिरें, देवी देवताओं का आशीर्वाद लें, किसी तरह की कोई दुर्घटना ना हो। बस यही हमारा ये है। बाकी अब मैं थोड़ा सा आपने जैसे बताया था ना, मैं इसको ऐसे उठा सकता हूँ, दिखा सकता हूँ मैं?
हाँ ये
यस। अच्छा, मैं पूरा दोनों में ये बड़ी खूबसूरत और क्योंकि ऐतिहासिक चीज़ों में मैं बड़ा बहुत इंटरेस्ट रहता है मेरा, तो जैसे ये इसको ये कितने समय पुरानी है?
ये जो तिब्बतन डांस के लोग आए थे यहाँ, जब तिब्बती तिब्बती तिब्बत से लोग आए, उनके दिया हुआ है।
अच्छा।
ये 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 जो जगह है, ये जो ये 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 जो बांधा हुआ ये यहाँ कमर में लटकी रहती है।
ये पीछे जी जी। अच्छा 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 अच्छा, बड़ी ऐतिहासिक लग रही है ना ये।
ये जी,
हम्म। अच्छा ये है।
ये तो अभी भी है असम का पानदान। ये पान इसमें रखते हैं,
अच्छा। पानी इसमें रखते हैं।
पान खाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये तो ये लोटे हैं, पहले ऐसे लोटे थे और इसमें
ये लोटे हैं। हम्म। कुछ लिखा है?
नाम लिखा था, अब वो मिट गया।
अच्छा। हम्म।
ये नालागढ़ से मेरी पड़दादी के दहेज में आए हुए लोटे हैं, रानी हंडूरी लिखता।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म। आपको ये मेरा एक प्रश्न रह गया था इसमें कि जैसे जोगनी माता के बारे में है आपको थोड़ा ज्ञान? क्योंकि हमें मैंने बड़ा सुना है जोगनी माता के बारे में, लेकिन हमें पता नहीं है कि क्या होती है जोगनी माता।
योगिनी जो है ये बहुत शुद्धता की, पवित्रता की जगह है।
अच्छा, योगिनी जोगिनी एक ही?
नारसिंह देवता और योगिनी ये बहुत तपस्वी और, और शुद्ध देवता है, इसीलिए उनका रथ नहीं बनता।
जी जी। जी जी जी। हम्म।
पर अब, अब कलु काल में तो बन गया, कहते लग में बनाया किसी ने, अब ये, या, या, यहाँ सुल्तानपुर में भी बना।
अच्छा। हम्म।
इनको रथ वगैरह नहीं बनाते, इनको घर के ऊपर स्थापना होती है तो ऊपर घर के छत पर होती है।
जो कि चुनरी में या किसी और चीज़ में वास करते हैं।
हाँ, कि भाई हम शादी गमी वो नीचे हो, ऊपर देवी शुद्ध में रहे।
तो मेरे सबसे ऊपर इनका दर्जा देना चाहिए।
हाँ, तो इसीलिए त्यून तो बड़ी भारी शुद्धता चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो, तो मैं, मैं तो इस चीज़ का हामी हूँ। अगर यहाँ देखो नारसिंह देवता है, है हमने हमारी स्थापना की हुई है लोगों ने।
जी जी।
उस देवता के प-, सीढ़ी तो मैं चढ़ता हूँ, वो भी मैं अकेला, अब मेरे बाद मेरा बड़ा बेटा जाएगा।
हम्म, हम्म।
जहाँ से देवता अंदर नज़र आ जाता है वहाँ पर से धूप करता हूँ मैं।
अच्छा।
अभी नवरात्रों में, रोज़ नहीं, नवरात्रे में करना।
हम्म, हम्म।
बाकी ब्राह्मण, ब्राह्मण ही जाएगा ऊपर, हम नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
इतनी शुद्धता है नारसिंह की।
इतनी श्रद्धा है ना जी। कभी जैसे अभी तो चलो हम भी अपने देवी देवताओं में इतने जुड़ गए हैं, आपका मैं एक बात ये जानना चाहता हूँ कि कब आपको कभी कोई ऐसा किस्सा रहा जिसमें आपको लगा कि देवी देवताओं की शक्तियों का आपको प्रत्यक्षीकरण हो गया, या आपको उस समय ये लगा कि देवी देवताओं की शक्तियाँ ही सर्वोत्तम है, ऐसा कुछ किस्सा है आपके पास पुराना शुरुआती तौर पर? अभी तो आप
नहीं नहीं, वो कई दफ़ा प्रवेश भी होता है देवता।
आपके अंदर देव प्रवेश भी होता है, देव खेल भी आपका।
हाँ, तब हमें वो शाबाश नहीं रहती, विशेषकर लंका दहन के दिन, बस विशेषकर, क्योंकि फिर वो रण हो रहा है, लंका जलानी है, तो फिर
लंका दहन के दिन। हम्म, हम्म, हम्म। वो सारी चीज़ें होती है। मेरा एक आखिरी सवाल है, राजनीति में आपके आगे की क्या योजनाएं हैं?
अब आगे की योजना मेरी ऐसी है, मैं देश सेवा करता रहूँगा। अपने लोगों को, जो पुराने लोग हैं जिनका अटूट विश्वास मेरे पर है, हैं, आज उसमें से कई तो चले गए हैं, और जो राजनीति में साथी थे, हम चार लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की बात सोची थी।
हम्म।
कौन? कुंजलाल जी, कंवर रुपिंदर, चंद्रसेन जी और मैं। हम भारतीय जनता पार्टी और जनता पार्टी के टाइम में हम आए हैं, और चार लोग हम इतने थे कि हमने आउटर सराज तक सारा कुल्लू नापा, उन दिनों में भी पैदल गए तो हमने मेंबरशिप करवाई। मुझे याद है जब अटल जी पहली बार आए थे ऊपर, तो एक उनकी चुरंजा वर्ष की आयु पूरी होनी थी, तो हमने क्या फैसला किया कि भाई इनको हमने चुरंजा हज़ार की थैली भेंट करनी और वो करनी मनाली में, ताकि हमारे इलेक्शन का खर्चा चले और पार्टी का खर्चा चले।
हम्म।
और वो उस उन दिनों में था, थैली देंगे तो 20% जिन्होंने इकट्ठा किया है उस बंडल को मिलता था।
हम्म।
तो ऐसा हो गया, बादल फटने की घटना पहली थी मेरे जीवन में। वो धुआंगड़ नाल पार से आता है तो वहाँ बानू जगह, तो वहाँ पर हम निकले, गाड़ी मेरी थी, कार में जाते गात पाए थे हम और पैसे गिराने जा रहे थे, और पीछे बादल फट गया और अंधेरा हो गया आगे, और पता नहीं लगा कि इतने इस घर के आधा पत्थर आया, तो वो पीछे हमारी कार के पीछे ही थोड़ी जगह तक दस फुट तक ग्यारह ग्यारह मीटर तक पड़ गया।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी का टांगे कांपी सब की हमारी। तो बाहर निकल कर कुंजलाल जी बोलते हैं, अरे आज तो ना अर्थ ना अनर्थ हो गया था, पार्टी का तो बोला बीज नाश हो जाना था, चार हम हैं बाकी पांचों कोई नहीं था।
हाँ, ऐसे दिन भी देखे थे।
ये ऐसे दिन से हमारे पार्टी पकड़ी। अब वो पार्टी में बड़ा अंतर आ गया।
अंतर आ गया, चलिए वो तो है।
उस वक्त कार्यकर्ता की बड़ी मान्यता थी, सम्मान मिलता था, सब कुछ था।
हाँ, जैसे मेरे दादाजी भी मतलब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता रहे हुए हैं, तो उस समय बताते थे उस समय वो कि मतलब कार्यकर्ता को एक अलग ही दर्जा दिया जाता था, साथ में चलाया जाता था, भाई चल तो एक बड़ा सम्मान दिया जाता।
अब तो पूछते ही नहीं, अब क्या करना।
अब तो हम्म।
अब वो अभी अभी अब उस इसका जो जो है ना, कभी कभी ऐसे तो पार्टी में मान सम्मान है हमारा, लेकिन कभी कभी कुछ लोग ऐसे हैं कि मान सम्मान का कोई
हम्म। है। हम्म। वो आपको आज भी क्या दुख होता है या उस बारे में सोचकर, या कभी आप इमोशनल हो जाते हो जब हमारे कुल्लू से रघुनाथ जी की मूर्तियाँ चोरी हो गई थी? आता है, आज भी याद आता है कभी-कभी वो मंजर?
जी हाँ, वो भी एक बहुत गलत समय था, बहुत बुरा समय था।
सबके लिए, पूरे कुल्लू वासी के लिए।
एक एक चीज़ थी कि एक बात पता नहीं कि मेरे मन में विश्वास था कि रघुनाथ जी की सीता जी रह गई हैं पीछे, परिवार अधूरा है, अब सीता जी अकेले नहीं रहेंगे, भगवान के यही है।
हम्म।
और देवताओं ने भी कहा कि भाई मूर्ति कुल्लू के ही बीच में, और मिली भी वाकई कुल्लू के बॉर्डर पर, बजौरा में।
बजौरा में। हम्म।
और बजौरा में इतनी सी मूर्ति छोटी, उसने बोला जो चोर था कि भाई मेरे को जब वो, वो ले गया मैं तो मेरे को मारने आता था एक आदमी और मेरे मार मार के बुरा करता था वो हनुमान जी।
हम्म। हनुमान जी के रूप में।
<laughs> बोला फिर मैंने छोड़ दी वहीं कि भाई यहीं है, फिर भी वो, वो मेरे को तंग करता, वहाँ भी मारा मेरे को कि भाई जा तू पहुँचा के दे।
<laughs> हनुमान जी कहाँ छोड़ेंगे? हाँ। हम्म। हम्म।
एक दफ़ा तो सोचा था कि पहुँचाऊँगा पहुँचाऊँगा तो तो बोला मर जाऊँगा मैं।
हम्म। तो वो जो चोर था उसको क्या लगा कि ये मूर्तियाँ मैं महँगी है, मैं इनको बेचूँगा, ये करूँगा, उसको क्या मूर्तियों की आध्यात्मिकता पता नहीं थी क्या उसको?
ना ना ना, वो अध्यात्मिक नहीं, नेपाल का था।
अच्छा।
उसको तो ये जो जो पुरानी मूर्तियों का मूल्य लेना था, बेचना था, वो था, वो पूजा के लिए थोड़ी ले गया था।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, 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 हाँ। बस।
और देखिए वहाँ जो जिस जगह पर ये मूर्ति थी, एक बैल था, वो वहीं चरता था और उस एरिए में वहाँ जो आया तो उसको भगा देता था।
हम्म।
और जिस दिन हम कहा, मेरे मुंह से निकला कि रघुनाथ जी में कहा अब रघुनाथ जी बिना बसंत कैसे होगा?
अच्छा। हम्म।
मैंने कहा बसंत होगा।
आपने बोला था ये बात, याद है मुझे।
हाँ, बसंत होगा, जरूर होगा और रघुनाथ जी जरूर आएंगे।
हम्म। हम्म।
आ गए फिर।
हम्म।
<laughs> उसी दिन आए।
उसी दिन हुआ ये। तो वो जो बैल था वो बेसिकली मूर्तियों की रक्षा कर रहा था ना, कि कोई चीज़ आके।
हाँ, तो वो झाड़ था ना, हमने कहा खेत है, ऐसे घास था वहाँ कि भाई ये ऐसे ही कर रहा होगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
उसने जब वहाँ कहा कि मैंने मूर्ति एक झाड़ के नीचे रखी, तब फिर पुलिस ने वहाँ ढूंढा,
तलाशी की। तो खुशी का पल रहा होगा ना उसके बाद तो।
हम्म, ओ उस दशहरे में तो लाखों लोग हो गए बसंत में, इतने दशहरे में नहीं होते उतने लोग हो गए।
हम्म। हम्म। तो सर आखिर में बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने हमें समय दिया। और हमारे युवा आजकल थोड़ा मॉडर्न में ज़्यादा जा रहे हैं, तो चलिए मॉडर्न भी ज़रूरी है, साथ ही साथ आपने हमारे इतिहास का इतना खूबसूरत हमारे कुल्लू का इतिहास है वो आपने लोगों के सामने रखा, हमारी ऑडियंस के सामने रखा, और मुझे लगता है हमें गर्व होना चाहिए हमारे इतिहास के ऊपर। और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में मैं चाहता हूँ लोकल में हमारी जो संस्कृति है, जो हमारी भाषा है, हमें दो लाइनें आप हमारी लोकल भाषा जो है कुल्लू की, उसमें दो तीन लाइनें हमारी ऑडियंस को एक संदेश दे दें, चाहे मैसेज दे दें, चाहे आशीर्वाद दे दें, कुछ भी।
चलो, एक इम्पोर्टेंट मैसेज है
बिल्कुल
कि हमारी संस्कृति न ये नहीं आथी जे जो रक्षाबंधन था तो तो रखड़ी चोड़िए चढ़ी रथ आता आगे। ये बड़ा खतरनाक काम होता है, क्योंकि नाइलोन नहीं हुआ सकते और फिर धूप ही डालना रथ बंद है।
हाँ, ये तो चलता हम्म। हम्म।
भगवान ना करे अगर वो सुलग गया तो सारा रथ फूकना। तो उंगली ते सभी लोग प्रार्थना सा कि राखड़ी खोलिए रथ आगे मत छिट दे। ऐसा ऐसा बोझ नहीं है कुछ रथ का, पर जे तू आपू सोचा जे धूप लाਉਂदा तो तो जो जे भक्कू तो सारे कपड़ा सा रथ फूकना, तो ये बड़ी भयंकर बात हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो उंगली ते अर्ध साथ जोड़ के सभी आ गए, माँ बहनी आ गए, सभी आ गए। कई कई सब तो झाड़ना भी पड़ा था मुंह में, यार ये रिवाज है नहीं थी, आओ कौन रिवाज इतना इतना है ना ना इतना इतना कोठा हुआ था जब बुहार देनी इतना कोठा।
देखा देखा देखी हुई ना, देखा देखी हुई और पर हम्म। हम्म।
ये हीरू वगैरह है रथ के पहरेदार, ये तो डंडे लाइए भी बोला सी यार भगाओ करना, नहीं नहीं ये छेटा सियास मतलब तो अपने देव आगे सेठ भाई
हम्म। <laughs>
है नजदीक है वो खकी सी
हाँ।
ये सौ है ना देखा देखी ही ना ये एक बंदे ने किया दूसरे बंदे ने किया फिर ये पर चलो बहुत अच्छा संदेश खतरनाक है और आगे मतलब इसके परिणाम भी खराब हो सकते हैं।
ना ना खतरनाक काम है।
तो चलिए दोस्तों दीजिए आज के लिए मुझे इजाज़त। मैं हूं आपका होस्ट nitish राजपूत और आज की पॉडकास्ट आपको कैसी लगी और आज की पॉडकास्ट में हमारा इतिहास हमारा कल्चर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और कमेंट में अपने कुल देवता इष्ट देवता की जयकार ज़रूर करें। और एक बार फिर से राजा साहब तहे दिल से धन्यवाद आपका, आप आए, समय दिया आपने हमारे कल्चर के लिए इतना समय दिया।
आप आए, स्वागत है, फिर भी आइए।
लाखों बिल्कुल बिल्कुल, लाखों युवा प्रेरित होंगे। तो चलिए दोस्तों तब तक के लिए देखते रहिए the limitless talk. जय भोलेनाथ। ओके जी। तो गाइस मार्केट में आपने बहुत सारी ऐसी चीजें देखी होगी जैसे कोई माला, ब्रेसलेट या किसी भी तरीके का सुरक्षा कवच जो ये कहेंगे कि आपको ये काले जादू से, बुरी नजर से या तंत्र विद्या से बचाएगा वगैरह वगैरह। लेकिन किसी चीज को बिना प्राण प्रतिष्ठित किए, बिना एनर्जाइज किए, वो मात्र एक शोपीस है और एक फैशन तक ही वो सीमित है। इसलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं 100% ओरिजिनल रुद्राक्ष के प्रोडक्ट्स जो कि हमने खुद महादेव के मंदिर में, शिवलिंग में प्रतिष्ठित किए हैं और उनको एनर्जाइज किया गया है, जो कि आपको किसी भी तरीके की बुरी नज़र, काला जादू या तंत्र विद्या से आपकी रक्षा करेगा और आपके अंदर बहुत सारी पॉजिटिविटी लाएगा। तो गाइस इसमें बहुत सारे हमारे प्रोडक्ट्स हैं, जैसे तरह तरह की मालाएं हैं जो कि आप जाप भी कर सकते हो और उनको पहन भी सकते हो। इसके अलावा नज़र सुरक्षा के लिए ये प्रोडक्ट्स है जो कि आपको बुरी नज़र से बचाएंगे और इसके साथ ही ब्रेसलेट्स है। तो गाइज अगर आप लेना चाहते हो हमारे प्रोडक्ट तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर हमारी Instagram आईडी होगी, वहां पर आप प्रोडक्ट चूज कर लीजिए और अच्छा लगे तो ज़रूर लीजिए। तो तब तक के लिए देखते रहिए the limitless talk. जय भोलेनाथ।